प्रेज the Lord, जय मसीह की साथियों, ईश्वर आपको बहुत आशीष दे। इस वीडियो के द्वारा मैं आपको पाम संडे का अर्थात खजूर रविवार का असली संदेश सुनाने वाला हूं। इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी प्रचारक नकली संदेश सुनाते, नहीं, मैं कतई किसी दूसरे प्रचारक को गलत नहीं कहता, पर मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि मैं ही सही हूं, पर मैं आपको सच में सही वाला खजूर रविवार का संदेश सुनाने वाला हूं। इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखना और अच्छा लगे तो लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, हाँ ज्यादा से ज्यादा लोगों में इस वीडियो को शेयर करना ताकि दूसरे लोगों को भी पाम संडे का सही संदेश मिल सके। तो पाम संडे का सही संदेश क्या है, आप सोचिए जरा। गधा आ रहा होगा ना दिमाग में, गधे पर बहुत प्रचार होता है पाम संडे पर, और खजूर की डालियां, खजूर की डालियों से चर्चों को सजाया जाता है, पेड़ काट के लेके आते हैं। ये पाम संडे नहीं है और पाम संडे का संदेश भी ये नहीं है। पाम संडे का जो संदेश जो यीशु देना चाहते थे वो संदेश मैं आपको देना चाहता हूं। तो पाम संडे का पहला संदेश क्या है? पहला संदेश ये है कि यीशु उस भविष्यवाणी को पूरा करने के लिए गधे पर बैठ करके यरूशलेम गए। कहां गए? यरूशलेम। वो गधे के बच्चे पर क्यों बैठे? क्योंकि वो भविष्यवाणी पूरी की उन्होंने। भविष्यवाणी क्या है? हे सिय्योन की बेटी, देख तेरा राजा गधे पर वरन लादू के पर बच्चे पर बैठा हुआ आ रहा है और वो नम्र और दीन है। मतलब यीशु गधे पर इसलिए बैठे क्योंकि भविष्यवाणी ये कहती है, और यीशु को अपने अपने आप को यहूदियों के ऊपर ये प्रकट करना था कि जिस भविष्यवाणी वाले उद्धारकर्ता का आप इंतजार कर रहे हो, भविष्यवाणियों के अनुसार जिस राजा का तुम इंतजार कर रहे हो वो राजा मैं हूं। तो इसलिए यीशु गधे पर बैठकर यरूशलेम में प्रवेश किया है। लेकिन उस वाक्य को बाइबल में जो हेडिंग दी गई है वो दी गई है यरूशलेम में विजय प्रवेश। यीशु का वो क्या है? यरूशलेम में विजय प्रवेश है। तो संदेश यीशु ने क्या दिया फिर? ये तो चलो भविष्यवाणियां हो गई, ये संदेश तो हमने खोज लिया, लेकिन पाम संडे वाले दिन वो संदेश जो यीशु ने दिया हम उसको मिस कर देते हैं कलीसियाओं में। कलीसियाओं में हम प्रचार करते हैं, पास्टर लोग प्रचार करते हैं, गधा ऐसा था, गधा वैसा था, गधे को ऐसा होना चाहिए। और कितने लोग ये भी प्रचार करते हैं कलीसिया में, हम यीशु के गधे हैं। हर विश्वासी कहता मैं यीशु का गधा, मैं यीशु का गधा, अपने आप को जानवर कहते हैं। गधा क्या एक जानवर ही तो है। यीशु जो संदेश देना चाहते तो वो मैं आज आपको देना चाहता हूं। यीशु गधे पर बैठकर कहां गए? उस मंदिर में गए जो यरूशलेम में था, उस मंदिर में जिसको सुलेमान ने बनवाया था। उस मंदिर में जाकर के यीशु ने संदेश दिया। वो संदेश क्या था? यीशु ने देखा मंदिर में व्यापार चल रहा है, मंदिर में लोग कबूतर बेच रहे हैं, जानवर बेच रहे हैं, पैसे पैसे एक्सचेंज करने वाले लोग बैठे हैं, कमीशन खा रहे हैं। और यीशु ने अपने अंगोछा लेकर के कोड़ा बनाया और उनकी चौकियों को, उनकी ठेलों को ढकेल करके बाहर कर दिया, गिरा दिया उनकी चौकियों को और उनको भगाया, मंदिर में से निकाल दिया। बहुत क्रोध में थी यीशु मसीह, गुस्से में थे। और यीशु ने क्या कहा?
तुमने मेरे पिता के घर को चोर डाकुओं की खौ बना दिया है। एक जगह तो लिखा है कि तुमने व्यापार बना दिया है, और ये कहा था, लिखा है मेरा घर प्रार्थना का घर कहलाएगा। मतलब परमेश्वर के घर को जो प्रार्थना घर कहलाना था उसको तुमने क्या कर दिया, व्यापार में बदल दिया है। यीशु ने पाम संडे वाले दिन ये संदेश दिया था। गधे पर बैठ करके यीशु मसीह यरूशलेम मंदिर गए और मंदिर में जाकर के क्या किया उन्होंने, मंदिर को व्यापार बनाने वालों को भगा दिया। मतलब यीशु वहां ये संदेश देना चाहते थे कि आप परमेश्वर के काम को व्यापार मत बनाइए, परमेश्वर के मंदिर को व्यापार मत बनाइए, पेट का जरिया मत बनाइए, बिजनेस मत बनाइए परमेश्वर के काम को। यीशु ने ये संदेश दिया कि परमेश्वर के मंदिर को साफ सुथरा रखिए, पवित्र रखिए। परमेश्वर के मंदिर, मंदिर में क्या होना चाहिए, मंदिर में क्या होना चाहिए? मंदिर दिमाग में आ जाता है, मंदिर जब ख्याल में आ जाता है तो मंदिर में, मंदिर की तस्वीर क्या होती है? मंदिर की तस्वीर होती है कि वहां इबादत होती है, वहां आराधना होती है, वहां प्रार्थना होती है, वहां भक्ति के काम होते हैं। लेकिन यहाँ क्या हो रहा था? धंधा भी हो रहा था, बिजनेस भी हो रहा था। यीशु ने मंदिर के नाम पर बिजनेस करने वालों को भगा दिया। यही है संदेश पाम संडे का। खजूर रविवार वाला जो संदेश है वो गधा नहीं है। संदेश गधा खा जाता है यीशु मसीह का संदेश। गधा फोकस में आ जाता है, खजूर की डालियां फोकस में आ जाती हैं, जबकि यीशु ने खजूर के विषय में कुछ नहीं कहा है, गधे के विषय में कुछ नहीं कहा है। गधे पर तो इसलिए बैठे क्योंकि भविष्यवाणी को पूरा करना था। पर यीशु ने संदेश दिया कि तुम अपने मंदिर को साफ सुथरा रखिए, वहां इबादत होने दीजिए, वहां प्रार्थना होने दीजिए। यीशु ने कहा तुमने मेरे पिता के घर को डाकुओं की खौ बना दिया है। कितने ही लोग, मैं इल्जाम नहीं लगा रहा, पर अनगिनत ऐसे लोग मिलेंगे आप ढूंढेंगे तो, जो परमेश्वर की सेवा को धंधा बना दिया है। मंदिर में बहुत गंदगी लेकर के घूम रहे हैं। मंदिर को साफ सुथरा होना चाहिए, मंदिर से खुशबू आनी चाहिए। जब आप मंदिर में प्रवेश करें तो प्रार्थना करने का मन आ जाना चाहिए, आपके घुटने टिक जाने चाहिए। और आज वो मंदिर मैं और आप है। इस मंदिर को साफ सुथरा रखिए। पाम संडे पर यीशु ने यही संदेश दिया है, अपने हृदय को साफ सुथरा रखिए क्योंकि वो परमेश्वर का घर है। इबादत होने दीजिए, महिमा होने दीजिए, प्रार्थना होने दीजिए। और एक बात बता दूं, पाम संडे पर एक और संदेश दिया। जब यीशु गधे पर बैठ के जा रहे थे तो लोग होसन्ना होसन्ना चिल्ला रहे थे, यीशु की जय जयकार कर रहे थे। तब फरीसी लोगों ने कहा था, सदूकी लोगों ने कहा था, हे प्रभु तू अपने चेलों को रोक, ये ज्यादा हुल्लड़ मचा रहे हैं। तब यीशु ने कहा था, यदि ये चुप रहे तो पत्थर चिल्ला उठेंगे। मतलब पाम संडे पर यीशु ये संदेश दे रहे हैं, तुम्हें इबादत करना है, तुम्हें परमेश्वर की महिमा करना है। परमेश्वर को ये अच्छा लगता है जब मैं और आप इबादत करते हैं। यदि आप चाहते हैं कि आपको ईश्वर भा जाए, ईश्वर को आप पसंद आ जाएं तो कब आएंगे? जब आप उसकी इबादत करेंगे, जब आप उसकी हमदो सना हमदो सताइश करेंगे, जब आप उसकी महिमा करेंगे, उसके जय जयकार करेंगे। परमेश्वर को ये अच्छा लगता है जब मैं और आप इबादत करते हैं। और इसीलिए मंदिर में व्यापार करने वालों को यीशु ने भगाया, डांटा और कहा तुमने मेरे पिता के घर को चोर और डाकुओं की खौ बना दिया है। उसको परमेश्वर का घर बना रहने दीजिए, परमेश्वर का इबादत गाह बना रहने बना रहने दीजिए, क्योंकि लिखा है मेरा घर प्रार्थना का घर कहलाएगा। अपने हृदय में, अपने दिल में, अपने जिस्म के द्वारा परमेश्वर की महिमा होने दीजिए। यही है संदेश, पाम संडे का संदेश। इसलिए प्लीज आप पाम संडे के संदेश को ग्रहण कर लीजिए, स्वीकार कर लीजिए, अपने हृदय को शुद्ध करिए, परमेश्वर को बुलाइए अपने हृदय में, कहिए प्रभु मैं आपका मंदिर हो जाना चाहता हूं, और उसकी इबादत में अपना जीवन बिताइए। परमेश्वर आपको पसंद करेंगे, परमेश्वर आपको आशीष देंगे और आपकी उन्नति हो जाएगी प्रभु यीशु मसीह के नाम से। मेरी प्रार्थना है कि आप फूले फले, आप बढ़ते जाएं, खुदा की उपस्थिति बढ़ते जाएं, खुदा आपके जीवन से प्रसन्न हो जाए। हाँ, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज आप हमें मोटिवेट करिए, इस वीडियो को लाइक करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि उन लोगों को संदेश मिल सके। और हमारे चैनल पे यदि आप पहली बार हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन जरूर दबाइए। कई बार लोग सब्सक्राइब कर लेते हैं पर बेल आइकन नहीं दबाते। बेल आइकन नहीं दबाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी जब हम दूसरी वीडियो डालेंगे। इसलिए सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए। ईश्वर आपको बहुत आशीष दे। Thank you.